जय माता दी दोस्तों। बुरा वक्त एक ऐसी स्थिति है जो कभी भी किसी के भी जीवन में दस्तक दे सकती है। बुरा वक्त आने पर हम क्या करें, उससे कैसे निपटें, ऐसे कई प्रसंग हमारे मन में आते हैं, लेकिन उनका सटीक उत्तर नहीं मिल पाता। हमारी इसी परेशानी का हल महात्मा बुद्ध के एक प्रसंग में पाया जाता है। ये प्रसंग उन दिनों का है जब महात्मा बुद्ध पूरे भारत में भ्रमण कर रहे थे और बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का प्रचार कर रहे थे। एक बार वो अपने शिष्यों के साथ किसी जंगल से गुजर रहे थे। काफी देर तक भ्रमण करने के कारण महात्मा बुद्ध का गला सूख गया और उन्हें प्यास लगने लगी। प्यास बढ़ने पर उन्होंने अपने शिष्य को पास के गांव से पानी लाने का आदेश दिया। गुरु की आज्ञा पर वह शिष्य पानी लाने के लिए पास के गांव में चला गया। गांव पहुंचते ही उसे पता चला कि गांव में केवल एक ही छोटी सी नदी है और वो नदी गांव का एकमात्र जल स्रोत है। जब वह शिष्य नदी के पास पहुंचा तो उसने देखा कि कई लोग नदी में स्नान कर रहे हैं। कुछ लोग अपने कपड़े धो रहे हैं तो कुछ लोग अपने पशुओं को भी इस नदी में नहला रहे हैं, जिसके कारण नदी का पानी काफी प्रदूषित हो चुका है। पानी का यह हाल देखकर शिष्य ने सोचा, गुरुजी के लिए पानी ले जाना उचित नहीं होगा, और वह बिना पानी लिए हुए ही पहुंच गया। शिष्य को बिना पानी लाते देख बुद्ध जी ने दूसरे शिष्य को पानी लाने के लिए भेज दिया। कुछ समय बीता और वो दूसरा शिष्य मटकी में पानी लेकर आ गया। यह देखकर पहला शिष्य आश्चर्यचकित हो गया। उसने पूछा कि गांव की नदी का पानी तो बेहद गंदा था, तो फिर तुम ये पानी कहाँ से लाए? सवाल का जवाब देते हुए शिष्य ने बोला, जब मैं वहाँ पहुँचा तो नदी का पानी वाकई में बहुत गंदा था, लेकिन जब सभी अपना अपना काम करके वहाँ से चले गए तो मैंने थोड़ा विचार किया और वहाँ पर बैठ गया। कुछ ही समय में पानी में मिली सारी मिट्टी नदी के तल में जाकर बैठ गई और पानी फिर से साफ हो गया और वही साफ पानी मैं मटकी में भरकर ले आया। अपने शिष्य का उत्तर सुनकर महात्मा बुद्ध बेहद प्रसन्न हुए और बाकी शिक्षकों को शिक्षा देते हुए बोले, जब हमारे जीवन में दुख, दर्द और बुरा समय आता है तो हमारा जीवन भी उस जल की भांति गंदा प्रतीत होने लगता है, लेकिन हमें उस गंदगी रूपी बुरे वक्त का संहार मानकर या निराश होकर बैठना नहीं चाहिए, बल्कि धैर्य रखते हुए शांत मन से परिस्थिति का आकलन करना चाहिए और सही निर्णय लेकर पूरे आत्मविश्वास के साथ उस पर अमल करना चाहिए, क्योंकि धैर्य, शांत मन और निर्णय लेने की क्षमता और आत्मविश्वास हो तो बुरे से बुरे वक्त को भी हराकर आगे बढ़ा जा सकता है। दोस्तों, जिस तरह से उन शिष्यों ने उन चार बातों के दम पर नदी के जल को साफ कर और शुद्ध जल को पा लिया, बिल्कुल उसी तरह हम भी जीवन की सारी गंदगी, सारे दुख, सारी परेशानियों से निपट कर बेहतर और सुखी जीवन पा सकते हैं। बस जरूरत है तो इन चार बातों को अपनाने की। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।